प्यारे विद्यार्थियों, आज जसी पार्ती काव शास्तर नालस बंदत महत्तापूर्ण विशे काव दे लक्षन अते सुरूप बारे चर्चा करांगे इस बारे शुक्देव शर्मा होना दी किताप आर्ती काव शास्तर दे दूजे खंड दा पंजमा जड़ा अध्यायत वाड़े पार्टक्रम दे वेच्चा अपचवन जातों स्टार्ट पन्या तक काव दे लक्षन दे सुरूप दे बारे चर्चा कीती गई है जो मैं गल्ला इस लेक्चर दे वेच करूंगा उस अध्यायत दे उपर अधारत ने इस तो पहला कि असी काव दे लक्षन दे सुरूप दे बारे चर्चा करिये इस नू जानना जरूरी है कि जड़ों किसी वरतारे नूपर भाशत कर दे आ होयां किस गल्ल दा सब तों वदेरे त्यान रखना जरूरी है पर काव तो बाहर भी जदों भी असी किसे वर्तारे दी चर्चा कर देया ता सनु ते आन दे विच रखना चाहीद है के उस विच अव्याप्ती अती व्याप्ती दोश ना होगे केहन तो पाव है के जदों किसे वर्तारे दे किसे विशेश कला रूप देवी लच्छन असी गणवाने यां ता ओ लच्छन ही सिर्फ गणवाए जाहीदेने जेड़े के उस वर्तारे नूँ ठीक ठीक प्रवाशत कर सकते हों उधारन दे तौर दे जे असी मनुखता दी प्रवाशा करनी हुए ता जे असी खास कद काट खास रंग रूप वाले मनुख नूँ ही सिरफ मनुख वज़ों प्रवाशत कर देयां ता एदा मतलब होरा रं बोरे रंग वाले, 6 फूट काद वाले ते चंगे रिस्ट पोष्ट शरीर वाले लोग ही मनुख हों देने। ता एदा विच्चों जेड़े काड़े रंग दे ते रंग दार दे मनुख ने ओहों दारे चो बाहर नेकल जानगे ता एदे विच एक तरा नाल जेड़ा हागा एक तरह नड़ अती व्यापती दोश वापर जूगा क्योंके बहुत सारे होर जीव एस वेचे शामर हो जानगे इस उदारन तो इलावा जैसी साहत दी उदारन लेने हैं ता बहुत वार जदों सी साहत नुपर बाश्यत कर देयां ता कई वार सिरफ एक है के ही साहत नुपर कोई भी रचना साहत हों दी है ता इस वेच बहुत सारियां जेहियां रचनामा शामिर हो जान गियां जेडियां रचनामा साहत दे के रेतों बाहर होन गियां पर दूजियां दे हितां दी पालना दे दूजियां दे हितां दा ते आन रखन वाडियां आपनी वेच समोन वा क्योंकि दूज्यां दे हिता नूँ आपने वेच स्मो के तुर्दियां ने ता इथे एक तरह नाड़े कहलो के अती व्यापती दोशेश दे वेच वापर जानदा के ओचीज जड़ी के साहत वेच नहीं हैगी उसनों असी साहत वेच शामिल कर ले आए पर जैसी किसे एक कारे वेच रहन गियां ते बाकी दिया रचनावा जिडियां ने वह साहत चों बाहर हो जान गियां इसलिए जदों भी किसे चीज़ों पर भाशत कर देयां ता अव्यापती दोश पाव जेही प्रभाशा नहीं बनानी चाहिए दी जिस वेच बहुत ही कट चीजां जा कट जड़ी रचनावाने ओ शामिल होन ते जदों असी अतिव्यापती दोश कहने आता जेही प्रभाशा भी नहीं ब्रॉन चाहिए दी के ओ चीजां भी शामिल हो जान ओस प्रभाशा दे वेच जेडियां के असल वेच वेच उस भरतारे नारस बंदत ना होन तो वक्रियां हो अक्सर ही जदो असी चीजानु प्रबाशद कर देयां ता अतीव्याप्ती दोश वापर देने ते बहुत सारे पार्ती कावशास्तर दे विच्वी इस तरह नी अपर बाशामा नू कर देयां होयां इस किसम दी जडी हगिया हो चीज देखी जा साक दिया के नो अक्सर हुंद प्रगटावे दे विच्च उचार दे विच्च केड़े एहो जहे तत शामिल होंदे ने जिस नाड़ एक सदारन पाशाई उचार काव दा रुत्बा हासल कर लेंदा है जमें असी काव दे हेतू दे बारे जड़े पार्ति काव शास्तर मताबक आव दे हेतू बारे चर्चा कीती गई सी ओस चर्चा दरान असी एस गल नूँ स्थापत करन दी कोशिश कीती सी के व्यक्ति दे अंदर केड़े एहो जे गोण ते लच्चन हुंदे ने जिना करके केड़े घोन होने चाहिए ऋधी शक्सियत टे भेड़े घोन होने चाहिए ने ऊस्थी सोचनी वेच केड़े घोन होने चाहिए ने उधी असी चर्च दर ने हेतूँआ दे इशापते a the have the बड़ी लंबी चौड़ी चर्चा होई होई या सब्तो पहली गालता है के जड़ा पर्तमुनी जिना ने एक तरह नाड़ पार्ती काव शासर दा मुड़ बजन बनेया उनने काव ते लक्षन दे बारे ते काव दे शुरूप बारे बहुत ही कोई चर्चा नहीं कीती सब्तो पहला पाम्मा ने शबत दे अर्थ दे सहपाव नूं काव आक के सपश्च सब्दां विच काव दे लक्षन अते शुरूप नूं उलीक किया इंज शबत दे अर्थ दे सहज सुझोग नूं काव मन्निया गया ते पाम्मा ने इस सहपाव बारे बहुत ही चर्चा नहीं कीती के इह सहपाव दा अपना जड़ा अर्थ है उ की या किस किसम दा सहपाव होंदा है दंडी ने उस्तों बाद फिर काव अधर्ष नामी ग्रांत दे वेच शबत अर्थ दे सहपाव नू सपष्ट करन दी कोशिश कीती उनने कहा के इच्छत अर्थ युक्त पदावली अर्थ हाथ अर्थ दे दो में मिलके काव दा सरीर बंडेने एक उनने इच्छित अर्थ नू स्थापत करन वाड़े शबद दी गल कीती है, ते दूसरी गल उनने जेहे शबद ते अर्थ दे सहपाव नू काव केहा, जिड़ा अनन्दित करदा है, दो ता ते इस दे वेच शामल होगे, एदे बारे आपां बात दे वेच भी गल करांगे के इच्छित तो इते कीपाव है, ते अनन्दित करन तो कीपाव है, एस सुपरांत अचारिया वामन ने शबद ते अर्थ दे अजेहे सहपाव नू काव केहा, जो दोशा तो मुक्त है, अते काव दे गुणा दे नाल पर पूर है, जिस वेच अलंकारां दी वर्तों होंदी है, ओधने दे उनसार काव अलंकार दे कारण मानन योग होंदी है, ते सुन्दर्ता ही अलंकार है, काव विच इस सुन्दर्ता दोशां दे अपाव गुणा अते अलंकारां नू ग्रहंड करन नाल ही आउँदी है, वामन दा एक बहुत ही मशुवूर जड़ा कथन है, ओ र ओहो रिती हुंदी है, ते रिती काव दी आत्मा हुंदी है, ते विचेश्टता की हुंदी है, इस बारे उनना ने क्या के यसल च गोण योग्त होना, काव दा गोण योग्त होना ओहो रिती है, एक तरह नाल गोण योग्त पाद राचना नू रिती केह, ते रिती नू उन अलंकारा नाल सजाये होई शब्द समूरूं काव केहा। शब्द समूरूं काव केहा। अलंकारा नाल सजाये होई शब्द समूरूं काव केहा। अलंकारा नाल सजाये होई शब्द समूरूं केहा। अलंकारा नाल सजाये होई शब्द समूरूं काव केहा। शब्द समूरूं केहा। जो पाठक दे मननों हुलारा दिन दा है जां चमतकारी अनुपव करवों दा है। अचित्य विचार चर्चा दा लेखक है क्रिशे मिंदर। उना दा मत है के रासतों पर पूर काव दा प्राण अचित्य आए। जिते रास भी हैगा। रास दे होण दे बावजूद भी कोई शब्द रचना ओधों ही काव बन दी है। जिदों ओस दे वेच अचित्य दा तत होगा। अचित्य आतो बिना गोण अलंकारां जा होर कोई काव तत काव नू रमणीक अते सुंदर नहीं बना सागदा। जिदों तक अचित्य आतो बावजूद पूरी तरा नाल काव दे दाइरे दे वेच परभाशत नहीं होंदी। विश्वरात ने रसात्मक वाक नूं काव के है, कि जड़ा रसमई वाक है, वह ही काव है, क्योँए विश्वरात रास्वादी ने इस करके उरस नू किंधरी स्थान देंदे में वुम्हों संटों संट जिंटेशन और लुए heur अर्थ केहा जानदा है। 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 ते दोश रहत होना ते गुण युक्त होना इहें इस मूल लक्षन दे अग्गे दो विशेशन भी मन्ने गए। ते जड़ा पहला विशेशन है वो है काव दोश रहत होना जाहीद है। दोश रहत होन दा हुन की अर्थ है। दोश रहत होन दा अर्थ है के काव दे शबत अर्थ दे संजोग नाल जो रास पैदा हो रहे हैं, उस रास दे वेच कोई बादा ना पवे, ओहो रास स्पष्ट होवे, पोश्ट होवे, क्योंके जदो कोई काव रचना होंदी है पामें के ओहो रचना किसे एक विशेश रास दै परतीती दे वास्ते कोई विशेश रास को सिर्द में अबर हुन लए common यह बाव ब्र मजूदे समबब है कि अपनी रचना नाहीं प्रगट करणा चांगा उवे जह लिएक पाव पोषट हो गया तबूल अगार नाही को पुछ न नहीं है ते इसे तरह नाल संभव है कि कोई रचना बेलकुल दोष रहत होवे ओधे विच ओस तरह दे कोई दोष ना होण नुक्स ना होण प्रन्तु ओधे विच रहा रासा पुष्ट ना हो रहा होवे ओधे विच कोई ना कोई तात्त बाधक बांड रहा होवे ता ओ रचना दोष रहे तो होन दे बावजूद भी उत्तम रचना नहीं होगी ओ दोशां देवेच आऊगी शास्त्रां देवेच मन्ने आ गया कि जदों कोई दोश रचना वेच होवे पार रास अनपूती वेच वेगन नहीं बनदा ताँ दोश नहीं है यहाँ यहाँ दोश दे कैटेगरी दे दोश दे वर्ग दे वेच आऊँदा ओहो जे रास दी अनपूती वेच वेगन नहीं बनदा ताँ ओसनों असी दोश नहीं कहन दे ओसनों असी दोश दे कैटेगरी दे वेच ओस दे दाइरे वेच नहीं रख दे यहाँ दा मतलब की वाग है कि दोश कोई निर्पाख तात नहीं आएं सगों ओही थात जो किते होर पामें गोण होवेच विशेश रचना वेच रास दी अनपूती वेच रुकावट बन जावेच ता ओस दा प्रकारज गोण्दा न रना रहेके दोश दा प्रकारज बन जान दाए यह मन्यां जानदा है कि कोई भी दोश सुरूपत दोश नहीं हुन्दा बल्के जदो हो हरिद्या नों रास्दी न पूती करवाण वेच रुकावट पाउंदा है ता उस नों फिर दोश कहा दता जानदा है कई पाश आई तात जेहे हुन्देने जिडे एक किसम दी काव रचना वेच ता रास्दी न पूती वेच सहाई हुन्देने पर दुझे किसम दी काव रचना वेच रुकावट बन जानदे जमें पां कोज तो नियां दा हवाला दे सागदे हैं जमें टैंका ठठा डडड़ा यह उल्ट जीबी तो नियां ने इना दा जड़ा दहराओ है वीर काव दे वेच ता वीर काव नू देरे सुन्दर बनाओं दा है जिडे वेच वीर रासदी अनुपूती है उस दे वेच सहाई हुन्देने तत पर जे एही जडियां उल्ट जीबी तो नियां ने शिंगार रासदे वेच बार बार आउन ता एधा मदर उत्थे जाके एहे दोश बन जान गियां क्योंके ए तुनियां शिंगार रासदे दी प्रतीती दे वेच रुकावट बनन गियां ममट दारा दरसाए काव लक्षन दी जगनात ते विश्वनात ने अलोचना कीती है उनना दा कहना है के जे दोश रहत शब्द अते अर्थनों ही काव मन्या जान दा तब बिलकुल दोश रहत काव दा संसार दे विच मिलना मुश्किल है ना मुमकेन है अगला लक्षन है गोण साहत हों दा के इहे जबे मैं पहला किया है के पहला पहला जान दा पहला दा संसार दे विच नहीं है जेड़ी के मुकमल रूप दे विच दोशां तो मुक्त होवे पामे मममट हो रही ते होर साढ़े काव शास्त्री दोश रहत होण नूं काव दा लक्षन मन देने पर जगरनाथ ते विश्वनाथ एसनू काव दा महत्तपूरण लक्षन नहीं मन दे अगला लक्षन है गोण साहत होन दा के इहे जबे मैं पहला क्या है के पहला विशेशन शब्द ते अर्थदे संजोग दा दोश रहत होना ते दूसरा विशेशन है माधूरिया ओज अथे परसाद नाम दे गोण ने ओ हुने चाहिए अ के माधुरिया ओज अते प्रसाद नाम दे काव गुणा नडपर पूर दोश रहत शब्द अते अर्थ दस जोग काव है। इस तरह कोई रचना जो गुणा तो सक्षणी है और काव नी है। पाव ना दे वेच हर हालत दे वेच इना तिना दे वेच कोई ना कोई गुण होना जरूरी है। उना वेच माधुरेया होवे, माधुरेया दे नाल मिल दियां जुल दियां तुनियां अथे बिंबा अलंकारां दी वर्तों की ती गई होवे, ते जे ओधे वेच ओज गोणा ते ओज गोण नाल सबंदत तुनियां ते बिंबा अलंकारां दी ओधे वर्तों होवे, ते इसे माधुरय, ओज अते प्रसाद तिन्ना गुणा दे नाड़ पर पूर कोई जड़ी रचना है गी या ओस नू ही काव रचना दा रुत्बा प्रापत हुंदा है अपने आप दे वेच रासतों पर इन चीजा आने पर रास जड़ा है गुणा दे वेच रूप मान होंदेने गुणा नू काव दे वेच रास ता प्रमुख तत जा तरम ने आ जानदा है जड़े रास बादी ने हो कहने के काव दी आत्मा ज़ा काव दा तरम रास है अथे रास दे जड़े तरम ने ओहो माधुरया ओज ते परसाद गुण ने इना दे नाड़ ही जड़े रास होंदे वेच आउँदेने ते इस तरह नाड़ शबत ते अर्थ दा सुमेल काव है जेस दे वेच माधुरया ओज अथे परसाद दे गुण जान इना विचो कोई एक जान सारे एक को समय माजूद होंगे ता उना नूं काव दे दाइरे दे वेच रख्या जाओगा ममट वारा शबत ते अर्थ दे संजोग देडे दूजे विशेशन ने सगुणों पाव गुण साहत दावी विश्वनात ने खंडन कीता जमें विश्वनात ते जगननात ने दोश रहत होंदे तात नूं खंडत कीता उनाने क्या के एहे कावदे लक्षन नहीं हैगे ममट ने सगुणों नूं पाव गुण सहत हों नूं कावदा लक्षन मनने हैं विश्वनात ने खंडन कीता ते उना दे अनुसार गुण शबत ते अर्थ दे नहीं सगुण रास दे सहजत अर्म होंदे ने ते रास विच सदातों मौजूद रहन देने अगला लक्षन है कावदा काव दे विच अलंकार संबब है कि होवे इस तों बिना भी गुजारा कीता जा सकता है जिसनों कहा गया है काव अलंकार सहत होवे तां बेतर है पर एह कदे-कदे अलंकार रहत भी हो सकता है अलंकार जड़ा है गा उसनों भी शबत दे अर्थ दे सुमेल दा तीज्जा विशेशन बनिया गया है ता मतलब पहला तात ते केंदरी तात शबत दे अर्थ दा संजोग ही है यह दे बाकी दे जड़े लक्षन गिनाय जा रहे है ने गोण योगत दे दोश रहत होना उहो एक दा मतलब है के लोड अनुसार जे अलंकार काव नू सुन्दर बनावन वास्ते लुडीनदा है ओधों ता अलंकार दी वर्तों किती जा सकती है पर जे अलंकार खुद कविता नू बुजड ते असुन्दर बना दे वे ते लुडीनदा अलंकार ना वर्तिया जा रहे होए तां उहो कविता दा फिर लाजमी तात नहीं है। तां उहो अलंकार दे बारे उना दा विचार है कि अलंकार रहत शब्द अत अर्थ उसे तरह नाळ व्यार्थ ने जिवें गर्माहट तों बिना अग अग दे विच्छ सेक होंदा जे सेक ना होवेता अग फजूल है। उसे तरह नाळ जायदेव होना दा मनना है कि जे कविता अलंकार नहीं हैगी तां उहो एक तरह नाळ कविता कहौन दी हकदार नहीं है। ओ शब्द रचना जड़ी अलंकार रहता है ओ भी एक तरह नाळ बे लोड़ी जाँ फजूल मननी है। जायदेव अलंकार बादी ने उना दिये ता आरना उना दी जड़ी अलंकार बादी द्रिश्टी तो ही आओ दिया क्योंके अलंकार नू केंद्री तात मन देने। इसलिए उना दे मताबक इस गल तो बिना सारया नहीं जा सगदा अलंकार तो बिना काव दे विच सुन्दर्ता पैदा नहीं कीती जा सगदी इस गल दे उपर बाल देने। पर नाड यो यह भी कैदन देने किते किते अलंकार दे स्पष्ट ना होन ते भी काविकता बनी रहें दिया। अनांदित करनवाड़ा संजोग वे कैंदरी तत मन्यागे दूसरे नंबर दे उपर यह केंदरी तत मन्यागे जा रहे हैं तो रास है क्योंकि रास दी पुष्टी होगी काव रचना देवेच ता ओहो घुण सहत होगा थे धोश रहेत होगा। रास दे वेच रास दी पुष्टी वेच सहायक ना होण दी बजाए बादक बन रही है ता ओस रचना नों असी काव नहीं कह सकते। इस सारी गल नों समेट दे हो या कीड दे वेच फिर में चार जड़े लक्षन गिनाए गए ने वो दुबारा तो दोहराना। पहला लक्षन है के शब्द ते अर्थ दा संजोग काव है यह संजोग इच्छत हुनदा है पाव कवी दे मकसद दे मताबक कवी दे पाव प्रकटावे दे मताबक शब्द चोन करनी ही काव दा अधार्पूत लक्षन बन दी है। दूसरा शब्द ते अर्था संजोग है यह दोश रहत हुनदा है इस दे वेच रासदी पुष्टी होनी चाहिए यह रासदी परतीती स्पास्ट रूप दे वेच हुनदी है ता उस दे वेच दोश गिने जान देने को जो होन दे बाबजूद भी और अचना दोश रहत ही म आगली गल तीज्जा लक्षनाएं के काव घुण योगत हुनदा है जडि गुण ने हो ने माधुरिया ओज अठे प्रसाद त्यू इıld यहा गिया, के रासदी एह इकत्रानल तर्म ने, जा रासदी केंदरी तत्त ने माधुरिया ओज दे प्रसाद गुण ने काव दी आत्मा रास है ते रास दे किंदरी तत जडेने हो माधुरय ओज़ते परसाद गोण बन देने ते आखरी जड़ा ममठ हो रहा दा विचार है के काव अलंकार नाड भी हो सगधा, अलंकार सहत भी हो सगधा ते अलंकार तो बिना वी अलंकार रहत रूप दे विच भी कोई काव शब्द रचना जड़ी हगिया और काव दे दाइरे वेच समोग साग दी है अखीर दे विच अपका कहा सकते हैं कि जड़े काव दे लक्षन बरे चर्चा कीती है जड़ों सी आधुनिक समय दे वेचा जनने हैं ता काव जान साहत दी प्रभाशा जड़ी हगिया अग्गे जाके बदल भी जन दी है इस गालनों असी इस विचार देना खतम कर देयां कि पार्ती काव शास्तर मुताबक शब्द ते अर्थ दा इच्छित संजोग अनंदित कर्णवाडा संजोग जिस दे वेच माधुरिया ओज अते परसाद दे गोण होन अते कोई जेहे दोशना होन जेड़े रासदी पुष्टी दे वेच बादा बन दे होन ते उह रचना जे अलंकार रहत भी होवे ते तां भी जे अलंकार सहत होवे तां भी उसनों असी काव दे दाइरे वेच रख साग देयां इस डाल दे नर अपना मैं आज जिदा पाशन खतम करदां बहुत बहुत अनवाद असी अगले लेक्चर दे वेच काव दे पिद्धां बारे गल करांगे